जैहिन बच्चों स्वागत है अपने इस यूटूब चनल पर बच्चों आज के इस वीडियो में हमका अच्छा बारा के बिद्यारतियों के लिए बहुत ही महत्पूर्ट कोस्चन लेकर आए है जो बार बार प्रिच्छों में पूछे जाते हैं पहला कोचन है कि भुगोल का जनक किसे कहा जाता है कौन आर्थी भुगोल से सम्बंधित है कौन आर्थी भुगोल से सम्बंधित है सम्बंधित नहीं है किसी भुगोल विपड़न भुगोल प्रेटर भुगोल चिकिस्टा भुगोल यहां पूछे बच्छों आर्थी का आर्थी में समझते हो जो धन से सम्बंधित होता है तो आर्थी भुगोल सम्बंधित नहीं है चीकिस सब वगोल आर्थी वगोल से सम्बंदित नहीं है जन संक्या के आगार के नुसाइब विश्व का सबसे छोटा महादीब कौन से युरो प्रीका त्रीमिरका ओस्तीनिया सही ज़्वा बच्चों यहां जो है खाओ जाएगा ओस्तीनिया चलिए अगला कोश्चन दिखेंगे हम लोग अगला वभी के लिए प्रशन है निम्रिखित में से कौन सा एक वनो पर आधारित उद्धोक है सिमेंट उद्धोक वस्त उद्धोक इल्मूनियम उद्धोक कागज उद्धोक निम्रिखित में से काौन सा एक परकार के लिए कच्चे माल का उद्धोक करता है कुटीर उद्धोग छोटे परमानेक उद्धोग सोचंत उद्धोक अधारभूद उद्धोक ठीक है अगला कुशन देखेंगे अगला वभी किलिपरोसम दिखेंगे जो most important देखो कई वर्षों BVI बीरी importance question कई वर्षों बच्छों परिच्छों पूछे जा रहे हैं निम्रिखित में से कौन सा एक तीतियक किरिया कलाप है खेती बुनाई बेपार आखेट तो तीतियक किरिया किलाप कौन सा है बच्छों यह जो बेपार यह तीतियक छेत्र के अ है बिभुच रहे हैं किरिया कलाप नहीं है यह सब पर्थम किरिया कलाप के अंतरगत आता है मशली ना थीक है मस कालन हो गया मूर्गी पालन हो मूं गया कि Dashक के अंतरगत आते हैं अगला कोशन है मानो भुगोल को परभासित कीजिए, आईए इसका उत्तर में लोग देखते हैं कि मानो भुगोल किसे कहते हैं, देखो बच्चों मनुस और भावतिक पर्यावान के मद्ध मान भी अंतर संबंदों का अध्यन करने वाला भुगोल जो है मानो भुगोल कहलाता है, अगला कोशन है अतलगुद्री परशन है बच्चों ये, मानो भुगोल के कुछ उपछेत्रों के नाम बताईए, मानो भुगोल के उपछेत्रों के नाम बताईए, तो मानो भुगोल के उपछेत्र निमलिखित है, मानो भुगोल के उपछेत्र निमलिखित है, नमबर एक है बेवारवादी भूगोल, नंबर दो है बच्चों समाजी कल्यान भूगोल, अब तिसरा है सांसिती भूगोल, अयतिहासी भूगोल, लिंग भूगोल, संसाधन भूगोल, ये जो है मानो भूगोल के क्या है उर्चेत रहे, अगला कुशन है जनसंख्या परवास से क्या तात पर है आईए इसका बच्छों चलिए उत्तर देखेंगे देखो जनसंख्या का एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर अस्थान आंत्रित होना जनसंख्या परवास कहलाता है जहां से जो है लोग परवास करते हैं उसे जो है उदगम अस्थान तथा जहां लोग जाते हैं उसे उस अस्थान को जो है गंतब अस्थान कहते हैं देखो बच्चो जहां से लोग परवास करते हैं उसे उदगम जहां से लोग निकलते हैं उसे उदगम कहते हैं जहां से लोग परवास करते हैं उसे उदगम अस्थान जहां लोग जाते हैं उस अस्थान को जो है गंतब अ स्थान कहते हैं अगला कॉशन में मानो बिकास का आस है मानो के समपूर बिकास से है जिसमें समाजिक आर। कियों राजनीतिक सुतनत्ता सहित अन आउसरों की सुतनत्ता समलित होती है इसी कहते हैं मानोव विकास ने इस कोशन देखेंगे में लोग बहुत इंपोर्टेंस बेरी इंपोर्टेंस कई वर्षों से लगाता परिच्छों पुछ जा रहा है अथवा विश्व के पर्मुप पत्तनों यानि पत्तन भी कहते मंदरगा को पत्तनों का उलेग कीजिए तुत्ता देखेंगे के विश्व के दो पर्मुप बंदरगा निम्रिखित हैं नमबर एक लंदन मंदरगा नमबर दो निव्यार्ट बंदरगा निवयर को विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह नगर माना जाता है जबकि लंदन ग्रेट बिटेन का सबसे बड़ा बंदरगाह है या एक नदी बंदरगाह है अगला कुशन देखेंगे संगाई पत्तन की भगोलिक इस्तिती का वड़न कीजिए संगाई पत्तन की भगोलिक की स्थिति का वड़ान की जीत बच्चों पत्तन माने आप समझ गए हो बंदरगा कहते हैं तो चलिए आई इसका उत्तर देखते हैं लो देखो यहाँ बिश्च के जन संख्याक दिश्च से बिसाल नगरों में से एक है चीन का यह परमुक पत्तन सहर हांगो नदी कितर पर समुझ से लगभग 86 किलोमीटर पर अवस्थित है संगाई बंदरगा से जापान कोरिया सही चीन के आंतरी भागों को जो है समान भेजा जाता है दो बच्चों यह दो कोशन अतलिगुत्ती कोशन है बेरी इंप्वर्टनस कोशन है पूछा गया परिष्छों में आए दोनों का उतर देखते हैं सस्फ़र्यम देखेंगे भूगोल का भूभिज्यान से क्या संबंद है तो भूभिज्यान एगभोल की साखा के मद्द एक अंतर संबंद है भूमिगत जल की इस्थिती जज रोतों आधिका अध्यन भी दोनों ही बिशियों में किया जाता है ठीक बच्चों और भू बिज्ञान में भूगर्ब से सम्मधि बिशियों का विस्तार पूरवक अध्यन किया जाता है जबकि भूगोल में उनका संचित रूप से मानो उप्योगी दिश्रे अध्यन किया जाता है अगला कुछन है कि भूगोल का अर्सास से सम्मध अस्पष्ट कीजिए भूगोल का जो है अर्सास से सम्मध अस्पष्ट कीजिए चलिश का उत्तर देखते हैं लो जबकि भुगोल के अंतरगत है पित्वी यों मानों के अंतर संबंदों जिसमें मानों की आर्थिक किरिया वह संसाधन भी सामिल है का अध्यन किया जाता है अगला कोशन है बहुत इंपोर्टन कोशन है अध्रिगोत्री है देखो बार बार परिच्छों दोस्तों पूछा गया है आई बच्छों इसका उत्तर देख लेते हैं हम लोग बिश्व में गेहूं के दो पर्मुक नियातक देशों के नाम लिखिए तो बिश्व के दो पर्म आयात मने आना और नियात मने जाना तो बिश्व में गेहूं के दो पर्मुक नियातक देशों के नाम लिखिए तो बिश्व के दो पर्मुक नियातक देश समय उत्राज अमेरिका और अर्जेंटीना है ठीक है अगला कोशन है जूट उत्पादा के दो पर्मुक देशों के नाम बताईए तो आईए देखते हैं जूट को पर्षण में बोला जाता है अथवा करें देगा बच्चों बिश्ट के किनी दो जूट उत्पादक देशों के नाम बताईए तो जूट उत्पादन भारत और बंगला देश का नाम अग्रणी है क्योंकि जूट यानि भारत के पश्ची मंगाल में सरस्ट जादा होता जहां बिश्ट के 87 पर्शंट जूट का उत्पादन होता है। Virginнего अला कोशन में जो लगुत्री कोशन हैं very importance है, रोपण या बागाती या बागानी किसी क्या है, इसकी परूर्विष्रिष्टाओं का उरण कीजिए या किन किन देशों में की जाती है, आई इसका उत्तर देखते हम लो, अथ्वा बागाती किसी की सार्थकता महत का उरण कीज किए अधार रोपण किसी की किनी चाह विश्यस्ताओं का वड़ान कीजिए मुस्ट इंपोर्टन कोश्चन है आई इसको उत्तर देखते हैं लो देखो रोपण या बगाती या बगानी किसी को बेवसाइक या बैपारी किसी कहा जाता है इसके अंतरगत ऐसी किसी फसलों का उ जिससे उद्धो धंदों के लिए कच्चे माल की रूप में अपूर्ती हो इसके लिए एक विशेश परकार से विशेश बगानों या फार्मों में एक ही परकार की फसलों जिसे रबा, चाय, कहवा, गन्ना, फल, केला, अननास, कोकोवा, आध्य ब्यापक वैमाने पर उगा करते हैं, देखो सस्ते सर्मिक, सर्मिक जो मिनहत करता है, प्रिश्रम करता है, उसे सर्मिक बोला जाता है, सस्ते सर्मिक यह याधायाद के बिक्सित साधन के काम, बागान, एम, बाजार, सुचार रूप से जुड़े रहते हैं, नमबर दो, इस प्रकार किसी का अधितर भा सासन होता है नहीं अंग्रीजियों कर सासन था तो उस काल को जो है आपनिवेशी काल कहा जाता है चलिए अगला कोच्छन देखेंगे मोग नेश्ट कोच्छन है किनी दो किसी अधारित उद्वों के नाम बताईए देखो यह भी इंपोर्टन्स कोच्छन है अतवा किसी अधा बहुत से प्राप्त किया जाता है अधिक नगदी फसले किसी अधारित उद्वों के लिए उपित्व मारी जाती है गैर अधार मुधत उद्वोक्त से क्या थात पर है वह भ॑कता मुंदक को परत्य शुरूब से प्रभावित करती है जैसे चाए शाबून, कागाच शिंग जार समान और टेली वीजन आदी इन सभी को जो है गैर अलहार भूत उद्धो कहा जाता है वो भोकता किसे कहते बच्छो जो वस्त को भोक करता है और जो वस्त को उपादन करता है उसे उपादकता कहते है और जो वस्त को भोक करता है उसे क्या कर बोला जाता है वो भोकता बो इध्य लोग देखो, दो do के अस्थानी करण 특ड игр की मान वहा हर की कैह सकती से होता है। क्राय माने होता है खरीदना नमबर दो बच्छों सरम अपूर्थी जो है अधिगम्मता उद्धोगों में सरम अपूर्थी अर्थात कुसल और अर्थ कुसल सर्मिक अवश्चक होते हैं अगला क्वेश्चन जो 2024 बोर इक्जाम के लिए जरूर पूछा जाएगे बच्छों आईए इसका उत्ता देखते हैं लगुत्री प्रस्ण है बेरी इंप्वेश्चन दोजार 2024 बोर इक्जाम के लिए भारत में जनसंक्या बृद्धी के काणों का उल्ले कीजिए तो उत्ता नंबर दो भारत में अशिच्छा रूडियां एवाम अवेज्ञानिक मानता है रूडियां मलग जो प्रंपराय जो चली आ रहे हैं पहले से गव निरुद्धा के वह परिवार नियोजन कारिकुनों को उच्छी ढंक से लागू ना कर किया जाना एसा बच्छों जनसंक्या बिद्धी के कारण है जनसंक्या फैलने कारण है जनसंक्या बिद्धी को रोकने के लिए एच्छी के और अनिवार पतिबंदों को अपनाने के लिए जन समान में जागुर्टा का आभाव होना जरूरी है भारत में जनसंक्या बिद्धी को रोकने नियंतित करने के चार इच्छा कीजिए तो उत्ता देखेंगे ज़संख्या बिद्धी को निम्रिखित उपायों द्वारा कम किया जा सकता है नंबर एक परिवार नियोजन काली कर्मों को परभावी रूप से लावु किया जाए नंबर दो विविन प्रकार के गर्म निर्दुधम उपायों को प् प्रत्यास्था में बिद्धी हो और व्यक्ति छोटे परिवार के प्रती प्रेणा प्राप्त कर सकें अगला नंबर जनसंख्या बिद्धी से उत्पन अत्रिक जनसंख्या को सिच्छा पर सिच्छण यवां अनकौसर विकास कारीकर्मों दौरा मानौव संसाधर ने बदला जाए ताकि बिरोजगारी की समिस्या कम हो सके गरीवी को कम करने के लिए आति विकास के प्रयासों को और अधिक तीवरे गत्त से परदान की जाए जासंक्या नीत को उच्छी तेवाम ससक्त रूप से लागू किया जाए अगला कोशन देखेंगे मोस्ट इंपोर्टेंस कोशन है हरित करांती के नकर आत्मा परभाव क्या है तो आईए इसका उत्तर देखते हैं हरित करांती के नकर आत्मा परभाव निमलिखित है नमबर एक सिचाई के अत्यधीक परियोग से जल करांता तथा लावनता की समिस् नमबर दो मिट्टी की उपदागता बढ़ाने के लिए उरूरकों के नाम पर रसायनों की मात्रा जो है बढ़ गई अगला कोशन मोस्ट इंपोर्टन कोशन है लगातार कई वरसों परिच्छों पूशे जा रहा है बच्छों दो परमुख नगदी फसलों के नाम लिखिए तो आईए इसका उतर देखते हैं भारत की दो परमुख वाणिजी फसल निमले के वाणिजी मतलब जो बेपार के लिए की जाता है नमखर आई बच्छों चाई चाई एक रोपन फसल है जो पेपदार की रूप में परियोग की जाती है इसको पीते हैं लोग चाई बनाके नमखर दो काफी या जो है बच्छों उस्ट करबंदी छित्रों में काफी की रोपन किसी की जाती है अगला कोशन है भारत में गन्न बारा के विद्धियार्थियों के लिए जग और फीके